दोस्तों, आप लोगों ने प्रथम विश्व युद्ध के बारे में जरूर सुना होगा। प्रथम विश्व युद्ध 1914 में शुरू हुआ था और 1918 में खत्म हो गया था। उसके बाद जो युद्ध हुआ वो द्वितीय विश्व युद्ध के नाम से जाना गया। इस वीडियो में हम द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में जानेंगे, उसके परिचय से लेके उसके कारण को समझेंगे और उसके परिणाम को भी हम समझेंगे। शुरुआत करते हैं इसके परिचय से। दोस्तों, जो Second World War है उसकी शुरुआत 1939 से 1945 के बीच में हुई थी और यह एक सशस्त्र विद्रोह था। सशस्त्र विद्रोह का मतलब समझते हैं शस्त्रों से, हथियारों से लड़ा जाने वाला युद्ध। दोस्तों, इस युद्ध में दो गुट शामिल थे, यानी कि विश्व के दो गुटों के बीच में युद्ध हुआ था। एक गुट था धुरी शक्तियां, जिसमें जर्मनी, इटली, जापान ये तीन देश शामिल थे, और दूसरा ग्रुप था मित्र राष्ट्रों का, जिसमें फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका के अलावा सोवियत संघ और चीन, ये सभी देश इसके अंदर शामिल थे। यह इतिहास का सबसे बड़ा संघर्ष था जो लगभग छः साल तक चला था, यानी कि 1939 में स्टार्ट हुआ था और 45 तक चला था। तो छः साल तक एक महायुद्ध चला। इसमें लगभग 100 मिलियन लोग शामिल हुए थे मारे गए थे, यानी कि दुनिया की आबादी का तीन परसेंट लोग इसके अंदर मारे गए।
और 50 मिलियन लोग।
दोस्तों, इन दोनों गुटों को आप इस मैप में देख सकते हैं। शुरुआत में लिखा हुआ है एक्सिस पावर, जिसमें जर्मनी, इटली, जापान शामिल है, और उसके बाद है अलाइज पावर, यानी कि मित्र राष्ट्र, उसमें अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया, चाइना भी शामिल हुए थे। इसके बाद हम बात करेंगे युद्ध के कारण, यानी कि युद्ध क्यों हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध का प्रमुख कारण थे उनमें प्रथम विश्व युद्ध के बाद होने वाली वर्साय संधि। अब ये देखो, जो वर्साय संधि हुई थी ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हुई थी। क्या होती है इसको भी हम समझेंगे। इसके साथ साथ आर्थिक मंदी भी कहीं ना कहीं Second World War का कारण बनी, और तुष्टिकरण की नीति, ये तुष्टिकरण की नीति क्या होती है ये भी हम समझेंगे। जर्मनी और जापान में जो सैन्यवाद का उदय हुआ ये भी Second World War का कारण है, और राष्ट्र संघ की विफलता, यानी कि ये सभी के सभी Second World War के कारण है, जिनको हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वर्साय संधि के बारे में। दोस्तों, जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो उसके बाद जो विजयी देश थे, यानी कि मित्र राष्ट्र थे, उन्होंने जर्मनी के भविष्य का फैसला किया, यानी कि जर्मनी अब कैसे रहेगा, अपने पास मिलिट्री रखेगा नहीं रखेगा, ये सारी चीज़ों का फैसला किया। इसके साथ साथ जर्मनी के ऊपर कई सारे जुर्माने भी लगा दिए गए थे, और इसके साथ साथ जर्मनी को ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का जिम्मेदार भी माना गया। तो यही थी वर्साय संधि, जिस पर जर्मनी को मजबूर किया गया था कि वो इस पर क्या करे, हस्ताक्षर करे। इस संधि के तहत जर्मनी को युद्ध का दोषी मानकर उसके ऊपर आर्थिक दंड लगाया गया, उसके प्रमुख खनिज और औपनिवेशिक क्षेत्र को कब्जे में ले लिया गया, उसे सीमित सेना रखने के लिए भी प्रतिबद्ध किया गया, यानी कि अपने पास सेना वो सीमित रखेगा।
इस अपमानजनक संधि ने जर्मनी के अति राष्ट्रवाद के प्रसार का मार्ग प्रशस्त किया, यानी कि जर्मनी ने इस संधि को अपमानजनक माना, जो कि कहीं ना कहीं थी भी, क्योंकि ये जो वर्साय की संधि थी ये थोपी गई थी। संधि मतलब एक तरीके से दो देशों के बीच में एक अग्रीमेंट होता है जिसमें एक देश अपनी बातें रखता है, दूसरा देश उनको मानता है, और दूसरा देश अपनी बातें रखता है तो पहला देश मानता है, यानी कि दोनों मिलकर आपस में कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। लेकिन जो ये वर्साय संधि थी ये कहीं से भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं लगा, नहीं लग रही थी, क्योंकि वर्साय संधि के अंदर सिर्फ और सिर्फ जर्मनी के ऊपर ही आर्थिक दंड लगाया गया था, जर्मनी को ही दोषी माना गया था और जर्मनी ने इसको अपना विश्व में अपमान समझा, जिसका बदला लेने के लिए उसने Second World War कर दिया था। राष्ट्र संघ की विफलता। अभी राष्ट्र संघ का नाम तो आपने सुना होगा, इसको सुन के कंफ्यूज मत होना, क्योंकि राष्ट्र संघ यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ ये कुछ और नहीं, ये यूएनओ है, यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको यूएन भी कहते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र संगठन की यहाँ पे हम बात करें तो शुरुआत में उसका नाम राष्ट्र संघ था, यानी कि यूनाइटेड नेशन, ये विफल हो गया था। 1919 में विश्व शांति के लिए एक संगठन बनाया गया था जिसका नाम था राष्ट्र संघ। यह संगठन विश्व के सभी देशों को अपने सदस्य बनाना चाहता था ताकि उनके बीच विवाद होने पर उसे उसे बल के बजाय बातचीत के जरिए सुलझाया जा सके। राष्ट्र संघ का यह विचार तो बहुत अच्छा था, लेकिन ये सफल नहीं हो पाया क्योंकि सभी देश इसके अंदर शामिल नहीं हुए थे। इसके अलावा राष्ट्र संघ के पास इटली के इथोपिया पर या जापान के मंचूरिया क्षेत्र पर आक्रमण जैसे सैन्य आक्रमणों को रोकने के लिए अपनी सेना नहीं थी, यानी कि यूएनओ की खुद की कोई सेना नहीं थी, राष्ट्र संघ की अपनी खुद की कोई सेना नहीं थी, जिससे ये लोग जापान के मंचूरिया क्षेत्र पर और इटली के इथोपिया क्षेत्र पर जो आक्रमण हुए थे उनको रोकने में सक्षम नहीं था। तो कुल मिला के बात यह है, राष्ट्र संघ पूरी तरीके से विफल हो गया, जिसके कारण Second World War हो गया था। उसके बाद बात करते हैं वर्ष 1929 की महामंदी, यानी कि एक ग्रेट डिप्रेशन आ गया था। ग्रेट डिप्रेशन का मतलब ये होता है कि पूरे विश्व के अंदर आर्थिक महामंदी आ गई थी। आर्थिक महामंदी का मतलब विश्व के अलग-अलग देश अब गरीबी से जूझ रहे थे, बेरोजगारी से जूझ रहे थे। तो वही यहाँ पे हम देखने वाले हैं। तो वर्ष 1929 यानी कि 1929 की महामंदी आई। तो वर्ष 1930 के दशक की विश्वव्यापी आर्थिक मंदी ने यूरोप और एशिया में अलग-अलग तरीके से अपने प्रभाव को डाला, यानी कि एशिया और यूरोप दोनों ही कॉन्टिनेंट के अंदर ये महामंदी आई, दोनों ही महाद्वीपों में ये महामंदी आई। यूरोप की अधिकांश राजनीतिक शक्तियां जैसे जर्मनी, इटली, स्पेन आदि अधिनायकवादी और साम्राज्यवादी सरकारों में स्थानांतरित हो गई। इसके चलते हुआ ये कि यूरोप की जो अधिकांश राजनीतिक शक्तियां हैं जैसे जर्मनी, इटली, स्पेन, ये जितने भी देश हैं ये अधिनायकवादी हो गए या साम्राज्यवादी हो गए। इसका शॉर्ट में मैं आपको मतलब समझाऊं तो ये है कि अधिनायकवादी या साम्राज्यवादी का मतलब ये कि दूसरे देश पर कब्जा कर लेना, दूसरे देश पे अटैक करना और उसको अपने कब्जे में ले लेना। एशिया का संसाधन संपन्न देश जापान एशिया और प्रशांत क्षेत्रों पर अपना नियंत्रण स्थापित करने के लिए इन क्षेत्रों पर आक्रमण करने लगा। अब यहाँ पे जापान भी पीछे नहीं है, वो भी इन क्षेत्रों के ऊपर आक्रमण कर रहा है, जबकि महामंदी का दौर चल रहा है फिर भी। इसके बाद बात करते हैं फांसीवाद का उदय। अब ये फांसीवाद क्या है और नीचे एक टॉपिक है नाजीवाद। दोस्तों फांसीवाद का उदय और नाजीवाद का उदय दोनों में अंतर इतना है कि जो ये फांसीवाद का उदय है ये इटली में हुआ था। सन 1920 में इटली में फांसीवाद का उदय हुआ था। ये जो फांसीवाद है इसकी स्थापना की थी बेनिटो मुसोलिनी ने। तो आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि इटली में एक फांसीवाद या फासिज्म से एक पार्टी बनाई गई, ठीक है, जिसकी स्थापना मुसोलिनी ने की थी। और यहाँ पर ये जो फांसीवादी पार्टी बनी थी मुसोलिनी के द्वारा, ये एक देश में सैन्यवादी अधिनायकवाद को चलाना चाहती थी। कुल मिला के बात ये है कि फांसीवाद का अर्थ यहाँ पे हम ये समझेंगे कि फांसीवाद का अर्थ यहाँ पे ये हुआ कि 1920 में एक पार्टी की स्थापना की गई इटली में मुसोलिनी के द्वारा, जिसका पर्पज़ ये था कि इटली में सैन्यवादी शासन को चलाना, यानी कि इटली में सैन्य शासन की स्थापना करना। वैसे तो दुनिया के जो प्रथम विश्व युद्ध में जीते हुए देश थे उनका ये मानना था कि दुनिया में डेमोक्रेसी आनी चाहिए, लेकिन ये जो इटली में विचारधारा आई थी फांसीवाद की, ये अपने आप में ही लोकतंत्र से ज़्यादा प्रभावी थी, क्योंकि इसने ये मान लिया था कि अगर हमें साम्यवाद को रोकना है तो हम अपनी फांसीवाद के ज़रिए ही, यानी कि फासिज्म जो पार्टी हमने बनाई है जिसका पर्पस क्या है, सैन्य शासन स्थापित करना। बेनिटो मुसोलिनी द्वारा वर्ष 1922 में इटली में इंटरवॉर अवधि के दौरान पहली फांसीवादी ताने तानाशाही सरकार की स्थापना की गई। तो अब पहली बार इटली में तानाशाही सरकार की जो स्थापना हुई है, जिसमें उसने खुद को तानाशाही घोषित कर लिया या खुद की सरकार को तानाशाही घोषित कर लिया, ये 1922 में शुरुआत इसकी हो गई थी। इसके बाद हम बात करते हैं नाजीवाद की। ये नाजीवाद का उदय, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों नाजीवाद का उदय का अर्थ भी बिल्कुल सेम वैसे ही है जैसे इटली में अभी हमने पढ़ा था। जैसे इटली में मुसोलिनी ने पार्टी बनाई थी, ऐसे ही जर्मनी में हिटलर ने, जर्मनी में हिटलर ने क्या की थी, एक नाजी पार्टी बनाई थी, इसको नाजिज्म भी कहा जाता है। और इस विचारधारा को जब फैलाया गया तो उसी को क्या बोला गया, नाजीवाद। तो जर्मन नेशनल सोशल पार्टी जिसको नाजी कहा जाता है, ये एडोल्फ हिटलर ने बनाई थी। हिटलर ने वर्साई की संधि को पलट देने, वर्साई की संधि को पलट देने का अर्थ ये है कि इससे पहले जो हमने वर्साई संधि पढ़ी थी जिसमें जर्मनी के ऊपर एक तरीके से थोपी हुई संधि थी, तो हिटलर ने क्या किया, इस संधि को पलट दिया। पलटने का मतलब ये कि संधि में जो जो शर्तें साइन की गई थी कि हिटलर को जुर्माना देना पड़ेगा, ये सब देना पड़ेगा, तो जर्मनी में अब हिटलर ने ये सब देने के लिए मना कर दिया। जर्मनी के जो हिटलर थे उन्होंने बोला कि अब हम ये सब चीज़ें नहीं देंगे।
जर्मनी की समृद्धि, धन और वैभव को पुनः बहाल करने और जर्मन लोगों के लिए अतिरिक्त लेबेंसराम यानी कि जो रहने की जगह होती है उनको सुरक्षित करने का वादा कर दिया गया। यानी कि जर्मनी ने लोगों से वादा किया गया कि उनको सुरक्षित जगह मिलेंगी रहने के लिए, और इसके साथ साथ जो वर्साय संधि में उनसे साइन कराए गए हैं जर्मनी उन सबको नहीं मानेगा। इसके साथ साथ हिटलर वर्ष 1933 में जर्मन का चांसलर बन गया और उसने खुद को आगे चलकर एक तानाशाह घोषित कर लिया। तानाशाह का अर्थ यह है कि जो वो कहेगा वो मानना ही पड़ेगा। नाजी शासन ने वर्ष 1941 में स्लाव यहूदियों और हिटलर की विचारधारा के दृष्टिकोण से हीन समझे वाले अन्य तत्वों के खिलाफ युद्ध शुरू कर दिया। अब यहाँ पे बात यह हो रही है कि 1941 में जो भी स्लाव यहूदी और हिटलर की विचारधारा के अगेंस्ट उनको तुच्छ समझता है या हीन भावना से समझता है, तो हिटलर ने क्या किया, उनके खिलाफ युद्ध शुरू कर दिया। दोस्तों अब बात करते हैं तुष्टिकरण की नीति। अब ये तुष्टिकरण की नीति क्या होती है, पहले तो हम इसका अर्थ समझेंगे कि तुष्टिकरण का क्या अर्थ होता है। तुष्टिकरण वह कूटनीति है जिसके द्वारा शत्रु शक्ति के साथ संघर्ष से बचने के लिए राजनीतिक या भौतिक रियायतें दी जाती है। यानी कि तुष्टिकरण एक ऐसी कूटनीति है, कूटनीति समझते हो एक स्ट्रेटेजी, जिसके द्वारा शत्रु शक्ति के साथ संघर्ष से बचने के लिए, यानी कि जो हमारा दुश्मन देश है उसके साथ हम संघर्ष ना करें, उसके साथ हम युद्ध ना करें, क्योंकि जब युद्ध करते हैं तो नुकसान दोनों तरफ होता है, तो उससे बचने के लिए हम तुष्टिकरण की नीति अपनाते हैं। तो इसमें होता यह है कि जो दुश्मन देश है उससे बचने के लिए हम लड़ते नहीं हैं, बल्कि उसको रियायतें दे देते हैं। रियायत ये कौन सी होती हैं, ये राजनीतिक या भौतिक रियायतें होती हैं। राजनीतिक रियायतें का अर्थ ये हो गया कि जो सरकार है वो अपनी कुछ नीतियों में ढील दे देंगी, जिसके ज़रिए वो देश उस देश के साथ कनेक्शन बना सकता है। और इसके साथ साथ भौतिक रियायत का अर्थ ये है कि वो अपने देश में इन्वेस्टमेंट करने के साथ इन्वेस्टमेंट से लेकर उसको पैसे की सहायता देना, ये सब इसके अंदर शामिल हो जाता है। तो 1930 के दशक में ब्रिटेन फ्रांस ने तुष्टिकरण की नीति अपनाई थी, यानी कि शांति कायम करने के लिए उन्होंने हिटलर ने जो मांगा उन्होंने उसे दिया था। तो ये तुष्टिकरण की नीति होती है। दोस्तों हमने तुष्टिकरण का अर्थ तो समझ लिया। अब यहाँ पे हम बात करेंगे, हिटलर ने खुले तौर पर वर्साय की संधि का उल्लंघन किया। जो वर्साय संधि हुई थी उसका उसने उल्लंघन कर दिया, यानी कि एक तरीके से उस संधि को उसने मानने से इनकार कर दिया। जर्मनी की सेना तथा हथियारों का गुप्त रूप से निर्माण शुरू होने लगा, जबकि उसको मना किया गया था कि ना तो आप सेना रखोगे और ना ही हथियार बनाओगे। हिटलर की गतिविधियों के बारे में ब्रिटेन और फ्रांस को पता था, लेकिन उन्हें लगा कि एक मजबूत जर्मनी ही रूस के साम्यवाद के प्रसार को रोक सकता है। अब यहाँ पे ब्रिटेन और फ्रांस ये पूंजीवादी देश हैं, इनको लगा था कि अगर जर्मनी को ये मजबूत होने देंगे तो वो रूस के साम्यवाद को रोक सकते हैं, क्योंकि साम्यवादी एक अलग विचारधारा होती है और पूंजीवादी एक अलग विचारधारा होती है। इस तुष्टिकरण का म्यूनिख समझौता, जो कि सितंबर 1938 का एक प्रमुख उदाहरण था, इस समझौते में क्या हुआ था? इस समझौते में ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी को चेकोस्लोवाकिया के उन क्षेत्रों में प्रवेश करने की अनुमति दे दी जहां जर्मन भाषी लोग रहते थे। तो यहाँ पे एक समझौता हो रखा है जो है म्यूनिख समझौता। अब ये जो म्यूनिख समझौता है इसमें हुआ ये कि ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी को ये छूट दे दी कि चेकोस्लोवाकिया के उन क्षेत्र में वो प्रवेश कर सकता है जहाँ पर जर्मन भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं। तो एक तरीके से रियायती हुई। जर्मनी ने ये वादा किया कि वो शेष चेकोस्लोवाकिया या किसी अन्य देश पर आक्रमण नहीं करेगा, लेकिन जर्मनी द्वारा मार्च 1939 में इस वादे को तोड़कर चेकोस्लोवाकिया पर आक्रमण कर दिया गया, यानी कि जर्मनी ने अपना वादा नहीं निभाया। इसके बाद भी ब्रिटेन और फ्रांस द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई थी। अब क्योंकि कोई कार्रवाई नहीं हुई है और जर्मनी ने भी अपना वादा तोड़ दिया है तो युद्ध तो होना बनता था। दोस्तों, द्वितीय विश्व युद्ध के कारण के बाद अब आता है द्वितीय विश्व युद्ध की प्रमुख घटनाएं क्या-क्या थी। अब बात करते हैं शुरुआत, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई। अंतर्राष्ट्रीय तनाव के तीन वर्षों में अत्यधिक बढ़ जाने के कारण धुरी शक्तियों और मित्र शक्तियों के बीच में जो संबंध थे वो बिगड़ने लगे, क्योंकि इन तीन वर्षों में स्पेनिश गृह युद्ध हो गया था, जर्मनी और ऑस्ट्रिया का एक संघ बन गया और हिटलर ने सुडेटनलैंड पर कब्जा कर लिया। इसके साथ साथ चेकोस्लोवाकिया पर भी आक्रमण कर दिया था। तो इससे क्या हुआ, मित्र राष्ट्र और धुरी शक्तियां इन दोनों के बीच में जो संबंध थे वो बिगड़ने लगे। जर्मनी द्वारा 1 सितंबर 1939 को पोलैंड पर आक्रमण के दो दिन बाद ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी और इस घटना ने द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत की। तो Second World War जो स्टार्ट होता है वो 1 सितंबर 1939 को शुरू हो जाता है, क्योंकि जब जर्मनी ने पोलैंड पर अटैक किया तो ब्रिटेन फ्रांस ने भी जवाबी कार्रवाई करते हुए Second World War डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद आता है वाक युद्ध। अब ये वाक युद्ध क्या होता है, जिसको फोने वॉर कहते हैं। पश्चिम यूरोप युद्ध के पहले कुछ महीनों के दौरान बहुत शांत था और ये जो शांति है ना, इसी टाइम को ही, जब तक ये शांति बनी हुई थी शुरुआती दौर में, इसी को ही वाक युद्ध कहा जाता है। इस दौरान युद्ध की तैयारी की जा रही थी, लेकिन वास्तविक सैन्य संघर्ष बहुत कम हुआ था। तो शुरुआती दौर में जो युद्ध है वो बहुत कम हुआ था, यानी कि सैन्य संघर्ष बहुत कम हुआ था। पश्चिम यूरोपीय देशों के नागरिकों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। तो यहाँ पे शुरुआती दौर में जो कि कुछ महीनों तक शांति का माहौल बना हुआ था, जबकि वॉर डिक्लेयर हो चुका है, तो इसी पीरियड को या इसी टाइम को क्या कहा जाता है, वाक युद्ध कहा जाता है। इसके बाद आता है रिबेंट्रॉप की संधि। जर्मन तानाशाह एडोल्फ हिटलर ने वर्ष 1939 की शुरुआती दौर में पोलैंड पर आक्रमण करने का निश्चय कर लिया था। पोलैंड को फ्रांस और ब्रिटेन द्वारा एक आश्वासन प्राप्त था। कहने का मतलब ये कि ब्रिटेन और फ्रांस ने पोलैंड को ये कहा कि भाई अगर जर्मनी आपके ऊपर आक्रमण करता है तो हम आपकी हेल्प के लिए आगे आ जाएंगे। लेकिन जो हिटलर था ना, उसने पूरा इरादा बनाया हुआ था कि भाई मुझे तो पोलैंड के ऊपर क्या करना है, अटैक करना ही करना है। पर कहीं ना कहीं जो ज-, हिटलर है वो ये जानता था कि अगर मैं उस पर अटैक करूंगा तो जो सोवियत संघ है यानी कि जो रशिया है वो बीच में दखल अंदाजी ज़रूर देगा। तो इसीलिए जो हिटलर है उसने सबसे पहले क्या किया, यानी कि जर्मनी ने सबसे पहले क्या किया, जर्मनी ने सोवियत संघ के साथ एक मॉस्को में अगस्त 1939 को एक समझौता कर लिया। और वो समझौता कैसा था, अनाक्रमण समझौता, यानी कि हम दोनों एक दूसरे पे आक्रमण नहीं करेंगे। इसके चलते जब ये समझौता हो गया तो उसके बाद जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर अटैक कर दिया था। दोस्तों अब बात करते हैं शीतकालीन युद्ध 1940। रूस और फिनलैंड के बीच शीतकालीन युद्ध मार्च 1940 को खत्म हुआ। अब ये शीतकालीन युद्ध क्या होता है, एक तरीके से शीत युद्ध तो आपने पढ़ा होगा। तो रूस और फिनलैंड के बीच में एक शीतकालीन युद्ध 1940 में ख़त्म हुआ था और अगले महीने ही जर्मनी ने डेनमार्क और नॉर्वे पर अटैक कर दिया। डेनमार्क ने तो तुरंत ही क्या कर दिया था, सरेंडर कर दिया। लेकिन जो नॉर्वे है, नॉर्वे ने ब्रिटेन और फ्रांस से क्या मांग ली, सहायता मांग ली और जून 1940 तक जर्मनी का मुकाबला किया। तो एक घटना ये भी रही। उसके बाद हम बात करेंगे फ्रांस का पतन 1940। पतन का मतलब होता है खत्म हो जाना या नष्ट हो जाना। जर्मनी ने स्कैंडिनेवियाई देशों के साथ युद्ध समाप्त होने के बाद फ्रांस और बेल्जियम और पोलैंड पर आक्रमण किया। इस चरण के दौरान पश्चिमी यूरोप ने तड़ित युद्ध प्रणाली का सामना किया। तड़ित युद्ध प्रणाली क्या होती है, इसको हम थोड़ा सा समझेंगे। जर्मनी की सेना ने दुश्मनों पर लड़ाकू हवाई हमले किए और ये बहुत तेज़ हमले थे। ये इतने ज़्यादा खतरनाक हमले थे कि जर्मनी ने अपने दुश्मनों को मुकाबला करने का मौका तक नहीं दिया था। तो इसे ही तड़ित युद्ध प्रणाली कहा जा रहा है। इसके बाद जर्मनी ने फ्रांस में कठपुतली फ्रांसीसी विची सरकार के साथ युद्ध विराम पर हस्ताक्षर कर लिए। यानी कि फ्रांस के साथ जर्मनी ने कहा कि भाई अब हम आपके साथ युद्ध पे विराम लगाते हैं। हिटलर ने फ्रांस पर विजय प्राप्त करने के बाद ब्रिटेन पर आक्रमण की तैयारी शुरू कर दी। दोस्तों फ्रांस के पतन के बाद अब बात करते हैं कि ब्रिटेन पर जर्मनी का आक्रमण जो उसी के तुरंत बाद हुआ था। ब्रिटेन पर जर्मनी का आक्रमण जुलाई से सितंबर 1940 तक लगातार जारी रहा। यह पूरी तरह से हवा में लड़ी जाने वाली पहली लड़ाई थी। अब सोच रहे हो कि ये पूरी तरीके से हवा में, यानी कि हवाई जहाज से लड़ रहे हैं, और ये पहली ऐसी लड़ाई थी जो पूरी तरीके से हवा में लड़ी जा रही है। मुझे तो इमेजिनेशन करके ही डर लग रहा है कि भाई कैसे लड़ रहे होंगे। जर्मनी ने हवाई मार्ग से जो ब्रिटेन के प्रमुख शहर थे, कारखाने थे, उन पे आक्रमण करने का फैसला लिया, जिसको रॉयल एयरफोर्स बड़ी मुश्किल से बचाने में ही सफल हो पाई थी। इसके बाद जर्मनी ने ब्रिटेन पर आक्रमण की जो योजना थी वो अनिश्चित काल के लिए टाल दी। स्थगित करने का मतलब क्या है कि उसने टाल दी कि अब पता नहीं वो कब करेगा। यूरोप महाद्वीप पर नाजी नियंत्रण के बाद युद्ध को वैश्विक स्तर पर ले जाया गया। अब यहाँ पे क्योंकि जो नाजी नियंत्रण आ चुका है, नाजी नियंत्रण मतलब कि हिटलर, तो ये जो युद्ध था वैश्विक स्तर पर हो गया, यानी कि पूरी दुनिया के स्तर पर, पूरी दुनिया एक तरीके से आपस में लड़ रही है। इसके बाद मुसोलिनी की सेना की ग्रीस और टोब्रुक में हार के बाद जर्मन सेना उत्तरी अफ्रीका तक पहुंच गई और ग्रीस तथा अप्रैल 1941 में यूगोस्लाविया पर भी आक्रमण कर दिया। तो अब यहाँ पे जो युद्ध है वो वैश्विक स्तर पर जा चुका है, यानी कि विश्व के अलग-अलग जो बाकी बचे हुए देश थे वो भी इस युद्ध के अंदर शामिल हो चुके हैं। फिर आता है ऑपरेशन बारबोसा। हिटलर ने ब्रिटेन में हार का सामना करने के बाद रिबेंट्रॉप संधि को रद्द कर दिया और 1940 में रूस पर आक्रमण कर दिया। उसके बाद सेबेस्टोपोल को अक्टूबर के अंत तक जीत लेने के बाद अगला कदम मॉस्को पर अपनी जीत हासिल करना था। रूस के जिस शीत ऋतु का अनुभव नेपोलियन ने एक सदी पहले किया था, वैसा ही अनुभव अब जर्मनी को भी करना पड़ा। रूस के जिस शीत ऋतु का अनुभव नेपोलियन ने एक सदी पहले किया था, वैसा ही अनुभव अब जर्मनी को भी करना पड़ा। सोवियत संघ ने दिसंबर में पलटवार किया और बसंत ऋतु तक पूर्वी मोर्चा स्थिर रहा। तो ये रहा ऑपरेशन बारबोसा। इसके बाद बात करते हैं पर्ल हार्बर की। ये भी एक प्रमुख घटना रही है Second World War की, तो इसको भी हम समझेंगे। पर्ल हार्बर क्या है? पर्ल हार्बर एक अमेरिका का बंदरगाह है, ठीक है, एक पोर्ट है जहाँ पे पानी के शिप आके रुकते हैं और ये एक उसका मिलिट्री बेस भी है। मिलिट्री बेस यानी कि जो अमेरिका की नौसेना है, पानी के अंदर रहने वाली जो से, सेना है, तो पानी के अंदर रहने वाली सेना भी वो यहीं सी बंदरगाह में अंदर पानी के अंदर रहती है, तो उसका ये एक सैनिक अड्डा भी है, है ना, यानी कि जल के अंदर एक सैनिक अड्डा भी है। तो यहाँ पे हुआ ये था कि पर्ल हार्बर पर जापान ने 7 नवंबर 1941 को हवाई में स्थित अमेरिकी नौसेना बेस पर पर्ल हार्बर पर एक अचानक हमला कर दिया। तो एक मिलिट्री अटैक था। इसने ये सुनिश्चित किया कि वैश्विक संघर्ष शुरू हो गया है, यानी कि दुनिया में अब जो ये युद्ध चल रहा है ये और भी ज़्यादा एक्टिव हो गया है। इस हमले के कुछ दिनों बाद जर्मनी ने अमेरिका के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। जापान ने पर्ल हार्बर पर हमला करने के एक सप्ताह के भीतर ही फिलीपींस, बर्मा और हांगकांग पर भी आक्रमण कर दिया। दोस्तों अब आता है युद्ध में अमेरिका की एंट्री। तो Second World War में अमेरिका की एंट्री 1942 में हुई थी। अमेरिका के जो लड़ाकू विमान थे उन्होंने इसमें निर्णायक भूमिका निभाई, यानी कि अमेरिका ने लड़ाकू विमानों से ताबड़तोड़ अटैक किए, जिसके बाद जो जर्मनी है उसका हारना सुनिश्चित एक तरीके से हो ही गया था। नाजियों द्वारा यहूदी लोगों की सामूहिक हत्या की खबरें मित्र राष्ट्रों तक फैल गई थी और अमेरिका ने वादा किया कि भाई वो इन सब का बदला ज़रूर लेगा। इसके बाद हम बात करें जर्मनी की, तो जर्मनी की हुई पराजय, तो वो कैसे हुई उसके बारे में भी हम यहाँ पे समझेंगे। जर्मनी की पराजय वर्ष 1942 के उत्तरार्ध में ब्रिटिश सेनाओं ने उत्तरी अफ्रीका और स्टालिनग्राद पर जवाबी कार्रवाई की। जर्मनी ने फरवरी 1943 में सोवियत संघ के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। तो जर्मनी सेना की ये पहली बहुत बड़ी हार थी जो इसमें दिखाई गई है। इसके अलावा उत्तरी अफ्रीका में जो जर्मनी और इतालवी यानी कि इटली की जो सेना है उन्होंने मित्र राष्ट्रों के सामने सरेंडर करना शुरू कर दिया, यानी कि आत्मसमर्पण करना शुरू कर दिया। रूसी सेना को पूर्वी मोर्चे पर बढ़त मिलने लगी।
उसके बाद जर्मनी ने जो खार्किव और कीव देशों पर कब्जा कर लिया था वो अब उससे वापस ले लिया गया। इसके अलावा मित्र देशों के बम वर्षकों ने जर्मन शहरों पर अटैक करने शुरू कर दिए। रूसी सेना 21 अप्रैल 1945 को बर्लिन, जो कि जर्मनी की राजधानी है, वहाँ तक पहुँच गई और हिटलर ने 30 तारीख को खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली। अब हिटलर का ये था कि भाई वो नहीं चाहता था कि दुश्मन की गोली से वो मारा जाए, क्योंकि जर्मनी को पूरी तरीके से घेर लिया गया था, तो हिटलर को पता था कि अब वो मरने ही वाला है और कोई उसके पास रास्ता नहीं है बचने का। तो उसने क्या किया, उसने अपने आप को ही गोली मारकर, और ये भी कहा जाता है कि इससे पहले उसने अपनी वाइफ के साथ खाना खाया और उसने अपनी वाइफ को खाने में जहर दे दिया था और अपने आप को गोली मार ली थी। उसके बाद बात करते हैं मुसोलिनी को इटली के देशभक्तों द्वारा पकड़कर फांसी दे दी गई। तो यहाँ पे भाई मुसोलिनी और एडोल्फ हिटलर ये दोनों के दोनों तो टाटा बाय बाय हो गए हैं। जर्मनी ने 7 मई को बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया और अगले ही दिन यूरोप में विजय दिवस घोषित कर दिया गया। इस प्रकार यूरोप में युद्ध समाप्त हो गया। तो यहाँ पर जो युद्ध है वो तो समाप्त हो चुका है यूरोप में, लेकिन अभी ये जर्मनी और इटली की बात हुई है, जापान तो अभी भी लड़ रहा है। अब यहाँ पे बात करते हैं परमाणु हमला और युद्ध की समाप्ति। तो दोस्तों क्योंकि जापान अभी भी लगा पड़ा है युद्ध में, जापान मित्र देशों पर आक्रमण करने के लिए योजना तैयार कर रहा था। हालांकि अमेरिका ने जापान को एक तरीके से एक तरीके का अल्टीमेटम भी दिया था कि भाई वो युद्ध करना बंद कर दे, क्योंकि जर्मनी और इटली तो रहे नहीं है, तो वो भी अगर युद्ध कर देगा तो विश्व शांति के लिए ये अच्छा रहेगा। पर जापान ने अमेरिका की इस बात को इग्नोर कर दिया। बड़े पैमाने पर लड़ाई और जनहानि की आशंका ने नए अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी ट्रूमैन को जापान के खिलाफ परमाणु बम के उपयोग की मंजूरी देने के लिए प्रेरित किया। अब यहाँ पे क्योंकि न्यूक्लियर बम तैयार किया जा रहा है जापान पे गिराने के लिए, क्योंकि जापान ने अमेरिका का अल्टीमेटम मना कर दिया कि वो युद्ध नहीं रोकेगा। इसके साथ साथ सिर्फ ना सिर्फ उसने युद्ध रोकने के लिए मना किया जापान ने, बल्कि उसने अमेरिका के ऊपर अटैक भी कर दिया था। परमाणु और इसी प्रकार के अन्य विनाशकारी बमों का विकास 1942 से ही किया जा रहा था, जिसमें से एक को 6 अगस्त 1945 को जापान के हिरोशिमा शहर पे गिरा दिया गया और तीन दिन बाद एक और बम नागासाकी पर गिरा दिया गया, यानी कि 9 अगस्त को। तो इन परमाणु बमों के नाम भी लिटिल बॉय और फैट मैन के नाम से है, आपने शायद पहले पढ़ा भी हो इसके बारे में। कोई भी देश इस तरह के हमलों का सामना नहीं कर सकता था क्योंकि भाई ये न्यूक्लियर अटैक है। तो जापान ने 14 दिन के अंदर अनकंडीशनल सरेंडर कर दिया था। अनकंडीशनल सरेंडर का मतलब समझते हैं, यानी कि जापान अब किसी भी अब बजाय अपनी कोई कंडीशन बताए उसने आत्मसमर्पण कर दिया। इससे पहले अमेरिका ने उससे पूछा था या उसको कहा था कि भाई अगर आपकी कोई कंडीशन है तो आप बता सकते हो, लेकिन युद्ध को समाप्त कर देना चाहिए। पर जापान ने उस वक्त अपनी कंडीशंस नहीं बताई और युद्ध को समाप्त नहीं किया। लेकिन जब परमाणु अटैक हुआ तो जो जापान है वो घुटनों पर आ गया और इसी के साथ युद्ध खत्म हो गया। दोस्तों इसके बाद आती है युद्ध के बाद की स्थिति क्या थी, यानी कि Second World War के बाद क्या हुआ। तो अब आता है नई महाशक्तियों का उद्भव हुआ। दोस्तों नई महाशक्तियों के उद्भव में हम ये देखेंगे कि फर्स्ट World War के बाद जो पांच देश महाशक्ति बन गए थे, यानी कि अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस और चाइना, ये जो देश थे ये कहीं ना कहीं महाशक्ति के रूप में जाने जा रहे थे। और Second World War के बाद भी ऐसा ही कुछ था, या Second World War के टाइम पर भी यही था। लेकिन जब ये युद्ध खत्म हो गया तो नई महाशक्तियों के रूप में दो देश सामने निकल कर आए, जिसमें हम बात करेंगे संयुक्त राज्य अमेरिका और यूएसएसआर, यानी कि आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि अमेरिका और रशिया, इन दोनों ने महाशक्तियों की जगह ले ली। अब ये दो महाशक्तियाँ बड़ी कहलाई क्योंकि इन दोनों के बीच में एक शीत युद्ध हुआ था। शीत युद्ध के बारे में आपने पढ़ा होगा ज़रूर कि इन दोनों के बीच में 1945 में Second World War ख़त्म हो गया, लेकिन उस वॉर के ख़त्म होने के बाद अमेरिका और रशिया इन दोनों के बीच में दरार पैदा हो गई थी। हालांकि दोनों साथ में युद्ध कर रहे थे, मतलब साथ में मिलकर जर्मनी, इटली इनके अगेंस्ट युद्ध कर रहे थे। लेकिन जब ये युद्ध खत्म हो गया तो उसके बाद अमेरिका और रशिया इन दोनों के बीच में दरार आ गई थी, जिससे शीत युद्ध पैदा हुआ था। विउपनिवेशीकरण की शुरुआत हुई। विउपनिवेशीकरण का मतलब क्या है? विउपनिवेशीकरण से पहले आपको ये समझना होगा कि सिर्फ उपनिवेशीकरण किसे कहते हैं, है ना। विउपनिवेशीकरण से पहले हमें ये समझना होगा कि उपनिवेशीकरण क्या होता है। देखो दोस्तों, उपनिवेशीकरण का मतलब होता है कि जब आ, कोई विकसित देश या जब कोई देश दूसरे गरीब या छोटे देशों पर या कमज़ोर देशों पर अटैक करके उनको अपने कब्ज़े में ले लेता है तो उसको उपनिवेशीकरण कहते हैं। और विउपनिवेशीकरण इसका उल्टा होता है, यानी कि जब वो देश उस कब्ज़े से आज़ाद होने लग जाते हैं तो उन्हीं को विउपनिवेशीकरण कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ब्रिटेन और फ्रांस विभिन्न घरेलू और बाहरी समस्याओं से जूझने लगे। इन दोनों देशों ने अपने उपनिवेशों पर नियंत्रण खो दिया, यानी कि इनके उपनिवेश जो थे, जिनको इनके कब्जे में कंट्रीज थी, वो अब आज़ाद हो गई। दोस्तों इसके बाद अब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हो गई, यानी कि यूएनओ की स्थापना हो चुकी थी। इससे पहले हमने देखा था कि World War 1 के बाद जो राष्ट्र संघ बना था 1919 में, वो फेल हो गया था, जिसका कारण था कि भाई Second World War हो गया। अब क्योंकि Second World War ख़त्म हो गया है और ऐसा युद्ध दोबारा भविष्य में ना हो, इसके लिए विश्व के हर देश ने कसम खाई और हर देश इसके लिए अग्री हो गया कि नहीं भाई, अब क्योंकि न्यूक्लियर बॉम्ब का इस्तेमाल हो चुका है तो आगे तो पता नहीं कितने भयानक युद्ध होंगे। तो इसलिए विश्व के ज़्यादातर देश यूएनओ में शामिल होने के लिए तैयार हो गए और यूएनओ एक प्रभावशाली संगठन बन गया। शॉर्ट में इतना ही समझा देता हूँ कि यूएनओ क्या है। यूएनओ विश्व का सबसे बड़ा एक ऐसा वैश्विक स्तर पर संगठन है जो दुनिया में शांति बनाए रखने के लिए बनाया गया है। तो इसका मेन काम होता है विश्व में शांति बनाए रखना, और अगर दो देश आपस में लड़ते हैं तो उनको आ, उनका बीच बचाव कराना या उनके बीच के मुद्दे को सुलझाना। इसके बाद है शीत युद्ध की शुरुआत। मैंने इससे पहले भी आपको बताया था कि जो अमेरिका और रशिया है ये दोनों साथ में मिलकर जर्मनी, इटली, जापान के अगेंस्ट युद्ध लड़ रहे थे। लेकिन अब क्योंकि Second World War ख़त्म हो चुका है तो अमेरिका और रशिया इन दोनों के बीच में ये होड़ होने लगी कि अब विश्व के अंदर एक आ, सुपर पावर कौन बनेगा एक तरीके से। तो इन दोनों के बीच में वैचारिक युद्ध होने लगा पूंजीवाद और समाजवाद को लेकर। तो इसी को शीत युद्ध कहा जाने लगा। और शीत युद्ध की शुरुआत ने क्या किया, विश्व को दोबारा से दो भागों में बांट दिया था। एक तरफ यूएसएसआर का ग्रुप बना, एक तरफ मित्र राष्ट्र का ग्रुप बना। मित्र राष्ट्र में वही आ, आ, आपके अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस ये सब थे, और जो रूस है उसके साथ एक यूएसएसआर का ग्रुप बना जिसमें पंद्रह से ज़्यादा देश शामिल हो गए थे। इन दोनों गुटों के बीच में जो युद्ध हो रहा था वो शीत युद्ध कहलाया। इसको शीत युद्ध इसलिए कहा गया है, या अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं बता देता हूँ। शीत युद्ध का अर्थ होता है ठंडा युद्ध, जिसको कोल्ड वॉर कहते हैं इंग्लिश में। इसका अर्थ ये होता है कि इस युद्ध के अंदर युद्ध तो होता है, लेकिन वो युद्ध सिर्फ विचारों से होता है, यानी कि एक दूसरे की बुराई करना, एक दूसरे के बारे में गलत बोलना, मीडिया में एक दूसरे के बारे में अपना आक्रोश दिखाना, गलत बोलना, या फिर एक दूसरे को नीचा दिखाना, यही इस तरीके का युद्ध होता है। तो शीत युद्ध की जो शुरुआत है वो Second World War के बाद हो गई थी। कोल्ड वॉर के ऊपर भी हमारा एक क्वेश्चन डिटेल में आएगा, तो वो आप ज़रूर देखना। फिर आती है नई विश्व व्यवस्था, यानी कि अब दुनिया में एक अलग ही नई व्यवस्था आ चुकी है, न्यू इकोनॉमिक सिस्टम आ चुका है वर्ल्ड के अंदर। तो ब्रेटन वुड्स सम्मेलन को आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक और वित्त सम्मेलन के रूप में मनाया जाता है के रूप में मनाया जाता है। एक से 22 जुलाई 1944 तक 44 देशों के प्रतिनिधि इस सम्मेलन में शामिल हुए थे। इसका तत्कालिक उद्देश्य Second World War और विश्वव्यापी संकट से जूझ रहे देशों की मदद करना था। यानी कि जो Second World War के बाद जो कंट्रीज़ एक तरीके से आर्थिक समस्याओं से जूझ रही थी, पैसों के संकट से जूझ रही थी, या और जो उनके देशों में समस्याएं हैं उनको दूर करना इसका एक मुख्य उद्देश्य रहा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद युद्ध प्रभावित जो अर्थव्यवस्थाएं हैं, यानी कि वो देश जो Second World War के बाद उनका पुनर्निर्माण करना था, जो देश पिछड़े हुए थे, गरीब थे, या फिर Second World War में जिन देशों ने बहुत नुकसान को सहा है, तो उनकी मदद के लिए यहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय बैंक है, ठीक है, एक अंतर्राष्ट्रीय बैंक है जो IBRD, जिसे अब विश्व बैंक के नाम से जाना जाता है, इसकी स्थापना कर दी गई थी। यानी कि युद्ध में जिन देशों की बहुत हानि हुई है, पैसों का नुकसान हुआ है, या फिर वो देश जो गरीब हैं, अपना विकास नहीं कर पाए हैं, उनकी हेल्प के लिए वर्ल्ड बैंक की स्थापना की गई। अमेरिकी डॉलर को विश्व व्यापार के लिए आरक्षित मुद्रा के रूप में स्थापित कर दिया गया। तो ये कुछ नई व्यवस्था आई Second World War के बाद। इसके बाद भारत और द्वितीय विश्व युद्ध, यानी कि भारत को इससे संबंधित करते हुए बताना है। ब्रिटिश साम्राज्य को द्वितीय विश्व युद्ध के कारण भारी नुकसान हुआ था और ब्रिटेन ने इसकी भरपाई के लिए अपने उपनिवेशों की तरफ देखना शुरू किया। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि जो Second World War है वो कब स्टार्ट हुआ था। वो स्टार्ट हुआ था 1939 में, ठीक है, और ख़त्म कब हुआ था? 45 में। तो इस टाइम पर ये Second World War हुआ था। और भारत को आज़ादी कब मिली थी ब्रिटेन से? उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो कुल मिला के बात यह है कि हम लोग अभी आज़ाद नहीं हुए थे, हम अभी इस वॉर को, इस वॉर से जूझ रहे थे। तो यानी कि जब Second World War चल रहा था इस टाइम पीरियड में, तो ब्रिटेन ने हमारे पर कब्जा किया हुआ था और इस Second World War में हमारे भारत की सेना भी कहीं ना कहीं शामिल हुई थी, क्योंकि ब्रिटेन ने इसका इस्तेमाल किया था। तो जो ब्रिटेन है उसने अपनी भरपाई के लिए अपने उपनिवेशों की तरफ देखना शुरू किया ताकि उसे विश्व शक्ति का दर्जा वापस से मिल सके। इसी समय गांधी जी ने भारतीयों को अंग्रेज़ों के खिलाफ संगठित करने के लिए आंदोलन भी शुरू कर दिए थे। तो गांधी जी ने यहाँ पे राष्ट्रीय आंदोलन शुरू कर दिए थे अंग्रेज़ों के खिलाफ। द्वितीय विश्व युद्ध का उद्देश्य हिटलर के तानाशाही और ब्रिटेन के उपनिवेशीकरण आधिपत्य को खत्म करना था। उपनिवेशों की उपनिवेशों की जनता ने युद्ध के बाद अपनी आज़ादी के लिए आंदोलन शुरू कर दिए। कुल मिला के बात यह है कि जो भारत है, भारत भी कभी भी तानाशाही और उपनिवेशीकरण को सपोर्ट नहीं करता है और भारत की विदेश नीति में इन दोनों ही चीज़ों को मना किया गया है, यानी कि उपनिवेशीकरण और तानाशाही, ये दोनों ही चीज़ें किसी भी देश के लिए या विश्व शांति के लिए खतरा होते हैं। ब्रिटेन में 1945 में जब लेबर पार्टी सत्ता में आई तो इसका झुकाव उदारवादी सिद्धांतों और नस्लीय समानता पर ध्यान देना था। यानी कि उदारवादी सिद्धांत का मतलब एक तरीके से आज़ादी की तरफ ध्यान देना, ठीक है, लोगों की इक्वालिटी, लोगों की फ्रीडम के ऊपर ध्यान देना। सत्ता में आने के तुरंत बाद प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली, यानी कि जो लेबर पार्टी से संबंधित थे और ये जो यूनाइटेड किंगडम है यानी कि जो ब्रिटेन है उसके प्रधानमंत्री थे, तो उन्होंने भारत को स्वतंत्रता देने की प्रक्रिया शुरू कर दी थी। तो दोस्तों ये है आपका Second World War, जिसमें हमने इसके परिचय से लेकर और इसके कारण तथा इसके परिणाम को अच्छे से समझ लिया है। आप लोग भी इसको लिख कर प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि जब आप लिख के प्रैक्टिस करते हैं तभी आपको चीज़ें अच्छे से लॉन्ग टर्म तक याद रहती हैं। इसका पीडीएफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो के माध्यम से अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकें। और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको इसी तरीके की वीडियोस टाइम पर मिलते रहें और आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी कर पाएँ। आपका कोई डाउट है, सजेशन देना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उन कमेंट्स को पढ़ के सुधार करने की कोशिश करता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, bye bye and wish you all the best.